नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand के 6 से 12 साल के 43 लाख बच्चों को लगेगा vaccine. Drug controller general of India द्वारा 5 से 12 साल तक के बच्चों को टीका की आपातकालीन अनुमति दिए जाने के बाद स्वास्थ्य विभाग इस श्रेणी में आने वाले बच्चों का आंकड़ा जुटाने में लग गया है। बच्चों का आंकड़ा शिक्षा विभाग से जुटाएगा, क्योंकि इस आयु वर्ग के बच्चे सरकारी या निजी स्कूलों में पढ़ाई करते हैं। शिक्षा विभाग के पास वर्ष 2021 की रिपोर्ट के अनुसार कक्षा एक से पाँच तक के अड़तीस लाख छियासी हज़ार एक सौ इकसठ बच्चे सूचीबद्ध हैं। कक्षा एक में नामांकन लेने वाले बच्चों की उम्र पाँच साल हो जाती है, इसलिए इसी को आधार बनाया जाएगा। वहीं कक्षा पाँच से छः तक पहुंचने वाले बच्चे की उम्र बारह साल तक पहुंच जाती है। तीन दिवसीय Jharkhand साइंस फिल्म फेस्टिवल की शुरुआत। Jharkhand के लोहरदगा में पहली बार बृहद स्तर पर तीन दिवसीय Jharkhand साइंस फिल्म फेस्टिवल की शुरुआत शुक्रवार 29 अप्रैल 2022 से शुरू हो रही है। इस तीन दिवसीय फिल्म फेस्टिवल में विभिन्न श्रेणियों की 45 फिल्में दिखाई जाएंगी। इस फिल्म फेस्टिवल के शुरुआती दिन उद्घाटन के बाद विभिन्न श्रेणियों के तेरह फिल्में प्रदर्शित की जाएगी। बता दें, लोहरदगा के शीला अग्रवाल सरस्वती विद्या मंदिर परिसर में आयोजित इस साइंस फिल्म फेस्टिवल के कोऑर्डिनेटर विकास कुमार ने बताया कि इसका उद्देश्य लोगों में वैज्ञानिक दृष्टिकोण लाना और युवाओं को फिल्मों के प्रति जागरूक करना है। सीएम Hemant की मां की तबीयत में सुधार नहीं। Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant सोरेन की मां रूपी सोरेन का बेहतर इलाज हैदराबाद में किया जाएगा। वह पैंक्रियाज से जुड़ी समस्या से जूझ रही है। Ranchi से गुरुवार को विशेष विमान से इन्हें हैदराबाद ले जाया गया। इनके साथ मुख्यमंत्री Hemant सोरेन समेत ग्यारह लोग हैं। आपको बता दें कि सीएम की मां का इलाज Ranchi के हिल व्यू अस्पताल में चल रहा था। तबीयत में सुधार नहीं होने पर उन्हें हैदराबाद ले जाया गया है। जानकारी के अनुसार डॉक्टर नागेश्वर रेड्डी उनका इलाज करेंगे। खदान लीज मामले में सरकार ने आयोग को भेजे बसंत सोरेन के माइनिंग लीज दस्तावेज। सरकार ने dumka से झामुमो विधायक बसंत सोरेन के माइनिंग लीज से संबंधित दस्तावेज चुनाव आयोग को भेज दिया है। राज्यपाल द्वारा की गई अनुशंसा के आलोक में चुनाव आयोग से सरकार ने माइनिंग लीज से जुड़ी सभी दस्तावेज मांगे थे। राज्य सरकार ने बसंत सोरेन के माइनिंग लीज से संबंधित दस्तावेज की सर्टिफिकेट कॉपी चुनाव आयोग को भेजी है। इसमें लीज के आवेदन, संबंधित अधिकारियों व कर्मचारियों द्वारा लिखी गई टिप्पणी के अलावा पार्टनरशिप डीड और राजस्व बकाया से संबंधित कागजात भी शामिल है।
बाबा मंदिर के आसपास के क्षेत्र में 30 अप्रैल से अतिक्रमण मुक्त अभियान। आपदा प्रबंधन की दृष्टिकोण से सुरक्षात्मक उपयोग के लिए 30 अप्रैल से बाबा बैद्यनाथ मंदिर के आसपास के क्षेत्रों में विशेष अतिक्रमण मुक्त अभियान चलाया जाएगा। इसलिए आसपास के दुकानदार और स्थानीय लोगों से अपील है कि बाबा मंदिर के आसपास के क्षेत्र को अतिक्रमण मुक्त बनाने में पूर्ण सहयोग करें। बता दें, देवघर जिला दंडाधिकारी सर डीसी मंजूनाथ भयंत्री ने आदेश जारी करते हुए कहा है कि पिछले दिनों आपदा प्रबंधन की बैठक में बाबा बैद्यनाथ मंदिर के आसपास के इलाके में अतिक्रमण पर चिंता जताई गई थी, इसलिए उक्त बैठक में अतिक्रमण हटाने का निर्णय लिया गया। Jharkhand पंचायत चुनाव चौथे चरण के चुनावी प्रक्रिया 29 अप्रैल से शुरू। त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव को लेकर हजारीबाग जिला अंतर्गत केरेडारी में चुनावी सरगर्मी तेज हो गई है। बता दें, चौथे चरण के चुनाव को लेकर केरेडारी प्रशासन ने पूरी तैयारी कर ली है। 29 अप्रैल से चौथे चरण का नॉमिनेशन प्रक्रिया शुरू होगी, जो आगामी 6 मई तक चलेगा। वहीं 7 से 9 मई तक नॉमिनेशन पेपर की स्क्रूटनी होगी। 10 से 11 मई को नाम वापसी और 12 मई को चुनाव चिन्ह आवंटन होगा। वहीं 27 मई को मतदान और 31 मई को काउंटिंग होगी। बता दें कि 1 मई रविवार और 3 मई ईद की छुट्टी होने के कारण ऑफिस बंद रहेगा। इस कारण दो दिन प्रत्याशी नामांकन नहीं करा सकेंगे। बहत्तर घंटे से टाना भक्तों के कब्जे में है लातेहार समाहरणालय। Jharkhand पंचायत चुनाव की सरगर्मी के बीच लातेहार में बहत्तर घंटे से जिला समाहरणालय के सभी सरकारी कार्यालय टाना भक्तों के कब्जे में है। आंदोलन के तीसरे दिन गुरुवार को भी आंदोलनकारी टाना भक्तों ने समाहरणालय समेत कई सरकारी कार्यालयों में किसी अधिकारी व कर्मी को घुसने नहीं दिया। बता दें, टाना भक्तों ने टोली बनाकर कई कार्यालयों का भ्रमण कर देखा कि कोई कार्यालय खुला तो नहीं है। इसके बाद टाना भगत धरना स्थल पर बैठ गए। समाहरणालय समेत सभी कार्यालयों के बाहर पुलिस के जवान तैनात हैं। कार्यालय बंद रहने से त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव समेत कई कार्य प्रभावित हो रहे हैं। बिजली संकट पर बोले वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव। Jharkhand के वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने कहा है कि Jharkhand में अच्छा ब्यूरोक्रेसी नहीं है। जब Jharkhand संयुक्त बिहार में था तब यहाँ का ब्यूरोक्रेसी बेहतर था, कई अच्छे अधिकारी थे, उनका काम दिखता था, परंतु अब सभी पुराने अधिकारी रिटायर हो गए हैं। Jharkhand में अच्छे ब्यूरोक्रेसी की जरूरत है। वे गुरुवार को गुमला दौरे के क्रम में सर्किट हाउस में पत्रकारों से बात कर रहे थे। उन्होंने कहा कि तेरह लाख लोगों को एक एक हजार रुपये पेंशन देंगे। पहले से चौदह लाख लोगों को पेंशन मिल रही है।
मंत्री हफीजुल हसन का भड़काऊ बयान वायरल। Jharkhand सरकार के अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री हफीजुल हसन ने गढ़वा में इफ्तार पार्टी के दौरान विवादित बयान दिया है। मंत्री ने दिल्ली के जहांगीरपुरी में अतिक्रमण पर हुई कार्रवाई के संबंध में प्रतिक्रिया व्यक्त करते हुए कहा कि अगर हमारे 20 प्रतिशत घर बंद होंगे तो आपके 80 प्रतिशत घरों का भी यही हाल होगा। मंत्री का यह बयान इंटरनेट मीडिया पर वायरल होने के बाद राजनीतिक हलकों में चर्चा का बाजार गर्म हो गया है। भाजपा समेत कई राजनीतिक दलों के नेताओं ने इस बयान की निंदा की है। पुलिस कर्मियों का अवकाश रद्द, विशेष परिस्थिति में ही मिलेगी छुट्टी। Jharkhand पुलिस के सभी कर्मियों की छुट्टी अगले आदेश तक के लिए रद्द कर दी गई है। गुरुवार को राज्य पुलिस मुख्यालय के प्रभारी आईजी अखिलेश झा ने इस संबंध में आदेश जारी किया है। बता दें, डीजीपी के आदेश के मुताबिक राज्य में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव और ईद पर्व के दौरान राज्य में विधि व्यवस्था व सुरक्षा तथा प्रशासनिक व्यवस्था को चुस्त दुरुस्त रखने की आवश्यकता है। ऐसे में सभी कोटि के पुलिसकर्मियों और अनुचरों का अवकाश रद्द की गई है। धन्यवाद।